Bikini Girl underworld Don से रिश्ता और 30 साल Industry से दूर रहने के बाद ये Actress करने जा रही है धमाकेदार कमबैक। नब्बे के दशक की Bikini Girl करेगी bollywood में धांसू री एंट्री। वेल, कौन है वो Actress और क्या है ये पूरा मामला, आइए जानते हैं। नब्बे के दशक की Bikini Girl के नाम से जानी जाने वाली Actress Sonam Khan अब फिर से Industry में वापसी करने का मन बना रही हैं। ऋषि कपूर के साथ बीच पर सिजलिंग लुक से घायल कर देने वाली सोनम ने अपने एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में बताया कि वो काफी पहले ही bollywood में वापसी करना चाहती थी, लेकिन नहीं हो पाया। सोनम ने बताया कि उन्होंने कम उम्र में अचानक bollywood को अलविदा कहने का फैसला क्यों लिया था। सोनम का नाम अंडरवर्ल्ड के डॉन अबू सालेम के साथ भी जोड़ा जाता है। माना जाता है कि सोनम इसी वजह से देश छोड़कर चली गई थी। बता दें, सोनम ने त्रिदेव फिल्म के एक गाने से दर्शकों के दिलों पर राज करना शुरू किया था। हर किसी को सोनम ने अपनी अदाओं से इम्प्रेस किया था, पर अचानक सोनम ने bollywood की दुनिया को अलविदा कहा और ये काफी हैरान करने वाला फैसला था। हाल ही में दिए इंटरव्यू में सोनम ने अपनी जिंदगी से जुड़ी कई बातों से पर्दा हटाया है। सोनम ने कहा, उन्हें मौका मिले तो वो फिल्मों के साथ-साथ ओटीटी में भी डेब्यू करना चाहेगी और वो फाइनली मुंबई वापस आ गई है। सोनम ने कहा कि वो तीन साल पहले ही bollywood में कमबैक करना चाहती थी, मुंबई वापस आना चाहती थी, पर कोविड के चलते वो नहीं हो पाया और यहाँ सेटअप करना काफी उन्हें मुश्किल हो रहा था। लेकिन अब वो मुंबई वापस आ गई है और bollywood में काम करने की इच्छा भी रखती है। सोनम ने अपनी निजी जिंदगी के बारे में बात करते कहा, bollywood छोड़ने की वजह मेरी शादी थी। त्रिदेव के मेकर राजीव राय से मैंने शादी की थी, वो बहुत कम उम्र में। राजीव पर एक जानलेवा हमला हुआ था, जिसकी वजह से सोनम को भारत छोड़कर लॉस एंजलिस जाना पड़ा था। इसके बाद वे स्विट्जरलैंड में सेटल हो गए, लेकिन फिर पंद्रह साल के सेपरेशन के बाद दोनों का डाइवोर्स हो गया। सोनम और राजीव का एक बेटा भी है। माना जाता है कि अंडरवर्ल्ड डॉन के इन्वॉल्वमेंट की वजह से दोनों अलग हुए थे। चौदह साल की उम्र में सोनम ने अपना डेब्यू किया था फिल्म विजय से, जहां इस फिल्म ने सोनम की करियर में काफी मदद की। सोनम ने खुद कहा था कि इस फिल्म के बाद उन्हें कई ऑफर्स आए। इसके बाद त्रिदेव, मिट्टी और सोना से उन्हें रातों रात पॉपुलैरिटी मिली। लेकिन फिर मैंने शादी कर ली। मुझे नहीं पता था उस वक्त मेरे दिमाग में क्या चल रहा था। मैं अपना एक परिवार चाहती थी। मैं उस समय सिर्फ सत्रह साल की थी। मैं बहुत नादान थी। सोनम पचास साल की हो गई है। उन्हें फिल्म Industry छोड़े भी तीस साल हो चुके हैं। फिल्मी दुनिया के बारे में बात करते हुए सोनम ने कहा, मेरे लिए Industry हमेशा से ही सपोर्टिव रही है। मुझे कभी कोई दिक्कत नहीं हुई और मुझे ना ही कोई रिग्रेट है और ना ही कंप्लेंट है। सबको पता था उस वक्त मैं कितनी यंग थी, सब मुझे बच्चे की तरह ट्रीट करते थे। मैंने पिछले तीस सालों से पूरी दुनिया के चक्कर काट लिए हैं और ये पूरा वक्त मैंने अपने बेटे गौरव राय को दिया, जो कि मेरी जिंदगी है। वेल, आपको ये भी बता दें, सोनम ने हाल ही में Instagram पर अपना अकाउंट बनाया है, जहां उसने अपना नाम लॉस्ट एंड फाउंड रखा है। और अपने बारे में बताते हुए सोनम ने अपने बायो में लिखा है, मैंने 14 साल की उम्र में मूवी Industry में काम करना शुरू किया, 17 साल में रिटायर हो गई, 18 साल की उम्र में कहीं खो गई और अब तीन दशक के बाद मिली हूँ। जी हाँ, Sonam Khan ने 90 के दशक में हर किसी को अपना दीवाना बनाया था। फिल्म विजय से उन्हें पहचान मिली थी। उसके बाद उनकी शादी हुई, बहुत कम उम्र में उन्होंने शादी कर ली, जिसके बाद उनका नाता Underworld Don के साथ भी जोड़ा गया और इसी के वजह से उनका डाइवोर्स भी हुआ, यहाँ तक कि उन्हें इंडिया भी छोड़ना पड़ा था, ऐसे रिपोर्ट्स में कहा जाता है। और अब सोनम फाइनली 30 साल के बाद bollywood में वापसी करना चाहती है, जिन्होंने अपना मन बना लिया है। देखना बेहद इंटरेस्टिंग होने वाला है कि 90 के दशक की इस जानी मानी Actress को अब bollywood में हम किस किरदार में देखते हैं। वेल, Sonam Khan की इस पूरी Report पर आपका क्या है कहना, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। bollywood से जुड़ी तमाम लेटेस्ट अपडेट्स, न्यूज़, गॉसिप्स हम आप तक लाते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। आप देख रहे थे first india filmy.